किसी भी प्रकार के इन्वेस्टमेंट के लिए कोई भी इन्वेस्टमेंट कंपनीज अगर किसी भी तरह के डिपॉजिट्स लेती हैं या इन्वेस्टमेंट्स लेती हैं और उसके सामने बिजनेस में से कोई रिटर्न्स के बारे में प्रॉमिस करती है तो उसे आर बी आई की, सेबी की परमिशंस की ज़रूरत होती है। ये अनफॉर्चुनेट है कि लोग जो हैं इनके बहकावे में आ जाते हैं और इस चक्कर में कि भाई एवरी मंथ उनकी एक छोटी सी सेविंग होती है, वो सेविंग उसमें इन्वेस्टमेंट करके वो सोचते हैं कि पाँच दस हज़ार हमको एवरी मंथ खर्चा मिलता रहेगा तो हमारा काम और हमारा घर जो है चलता रहेगा। और उस चक्कर में लोग जो हैं ये सारी परमिशंस वगैरह कुछ देखते नहीं हैं। मैं लोगों से कहना चाहूँगा कि दो केसेस अभी हाल ही में हुए हैं। एक हीरा गोल्ड का केस हुआ जो हैदराबाद बेस्ड कोई लोग थे, औरतें थीं, जिन्होंने जो है इस तरह के हज़ारों करोड़ रुपए जमा किए और लोगों को बड़ी मुसीबत के अंदर डाल दी। मीरा रोड के अंदर जो गोल्ड एक्सप्रेस का हादसा हुआ है उसमें भी कई फैमिलीज़, कई हज़ार फैमिलीज़ जो हैं अपने पैसे इसमें लगाई और उन्होंने भी सेम गलती की जो लोगों ने हीरा गोल्ड के अंदर गलती की। मैं लोगों से ये कहना चाहूँगा कि superintendent of police Thane rural police ने इकोनॉमिक ऑफेंस विंग के अंदर ये केस को ट्रांसफ़र कर दिया है। जिस दिन ये हादसा हुआ उसी दिन हमने पुलिस से बात करके इकोनॉमिक ऑफेंस विंग के अंदर केस को ट्रांसफ़र कराया है और एवरशाइन नगर के पास जो आउटपोस्ट पुलिस स्टेशन है वहाँ पे स्पेसिफिक ऑफिसर्स नियुक्त किए गए हैं जो दस से छः बजे तक वहाँ बैठते हैं। हर इन्वेस्टर ने जिन्होंने भी अपने पैसे लगाया है वो अपने पास की पैसों की जो इन्वेस्टमेंट की डिटेल्स है वो लेकर के अपना केस पुलिस के पास रजिस्टर कराइए। पुलिस जो उसमें जो भी आरोपी है उनको ढूंढने का काम कर रही है, मगर जब तक कि आप अपने केस रजिस्टर नहीं करेंगे और अगर आपको ये लगता है कि आपको बगैर केस रजिस्टर किए कोई भी इंसान आपको पैसे दिला सकता है तो ये आपकी गलत फहमी है। मेहरबानी करके मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि आने वाले समय में इस तरह की पॉन्जी स्कीम्स में ना जाएं, ऐसी गलत जगहों पे अपने मेहनत के पैसे ना लगाएं और पुलिस में अपना केस दर्ज कराएं।